देखिए गाइज, मैं ज़्यादा इंपॉर्टेंस देता नहीं हूँ state elections को वाइल्ड ट्रेडिंग। क्यों? क्योंकि ओवरऑल जो पॉलिसी है देश की, जो कंट्री की पॉलिसी होती है, वो तभी ड्रास्टिकली चेंज होती है जब सेंट्रल गवर्नमेंट चेंज हो या मेजॉरिटी माइनॉरिटी कुछ ऐसा बने, कोएलिशन गवर्नमेंट बने, तब आपकी जो ओवरऑल पॉलिसीज़ हैं उसमें चेंज आता है। अगर ओवरऑल पॉलिसीज़ में चेंज नहीं आ रहा है तो ज़्यादा स्टेट गवर्नमेंट में कोई आए कोई जाए, ओवरऑल आपके स्टॉक मार्केट में उतना ज़्यादा प्रभाव नहीं पड़ता है। हालांकि कोई चेंजेस तो आ नहीं रहे हैं क्योंकि Haryana में भी बीजेपी की ही सरकार बन रही है। So overall results are out also. देखिए रिजल्ट कुछ भी हो सकता था और मैंने जैसे कहा कि मैं इंपॉर्टेंस उतना देता नहीं हूँ state elections के रिजल्ट को, इसीलिए मैंने कल जब डिस्कशन किया था तो बिल्कुल डिस्कस नहीं किया था कि स्टेट इलेक्शन के रिजल्ट में क्या होगा तो क्या हो सकता है, because I was talking technically hundred percent। मैं टेक्निकल एनालिसिस ही ऐसे दिनों में करने की कोशिश करता हूँ और एनालिसिस ये कह रही थी कहीं ना कहीं इंपॉर्टेंट लेवल पे आके मार्केट बैठा हुआ है। हमने ये डिस्कस किया था कि 24,800 टू 24,700 एक इंपॉर्टेंट लेवल है Nifty का। अगर रिजेक्शन लेना है तो यहाँ ले लेना चाहिए और लेना बहुत अनिवार्य भी हो जाता है, मैंडेटरी हो जाता है, क्योंकि मार्केट बहुत तेजी से गिरता जा रहा है। जब गिरता जा रहा है तो कहीं ना कहीं मार्केट को स्टेबल होना पड़ता है, थोड़ा सा रुकना पड़ता है। आज मार्केट में आपने देखा कि ऊपर जाने की कोशिश हुई है। अब five minute daily time frame पे देखते हैं तो मार्केट बहुत तेजी से नीचे आया, यहाँ एक ग्रीन कलर की कैंडल बनाया। अब इस ग्रीन कलर की कैंडल के बनने का ये मतलब नहीं है कि आप स्विंग ट्रेड लेके बैठ गए कि मार्केट भाग जाएगा ऊपर, भाग जाएगा ऊपर। हो सकता है मार्केट थोड़ा और ऊपर आए, ऐसा नहीं है कि बस एक ग्रीन कलर की कैंडल बनाएगा और मार्केट वहीं से रिजेक्शन लेके फिर नीचे आ जाएगा। क्यों? क्योंकि अगर सेलिंग यहां से जो सेलिंग हुई है इसमें किसी ने मिस किया होगा सेल करना, तो कोई ना कोई इंपॉर्टेंट स्विंग्स के ऊपर जब मार्केट पहुंचेगा तब वहां से फिर भरपूर सेलिंग होने के चांसेस बनते हैं। तो यहाँ क्योंकि कई दिन से मार्केट नीचे ही नीचे गिर रहा था और आज अगर आप फाइव मिनट के टाइम फ्रेम पे आज देखेंगे तो मार्केट की जो रेंज है, अगर आप ध्यान दीजिए मार्केट इंट्राडे लेवल पे कितनी बड़ी बड़ी रेंज बना के ट्रैवल कर रहा है। देखिए ये डेढ़ परसेंट के लगभग, ये देखिए डेढ़ से दो परसेंट के लगभग, डेढ़ परसेंट। फिर अगले दिन अगर आप देखेंगे तो पूरी कैंडल आपकी ऊपर से लेकर नीचे तक ऑलमोस्ट दो परसेंट के लगभग बनी। फिर अगर अगले दिन आप देखेंगे तो मार्केट में कितना 1.75% के लगभग बन रही है। आज अब आप देखेंगे, अब देखिए यहां तक बढ़ता गया रेंज, अब जो रेंज हो रही है वो घटती जाएगी। आप देखेंगे 1.22 की रेंज, अब धीरे धीरे आप देखेंगे कि रेंज पतली हो रही है, नैरो हो रही है। तो ये हमेशा मैंने कई बार आपको ये बात बताई है कि मार्केट को जब भी एक डायरेक्शन में निकलना होता है, अगर पिछले कई दिन से मार्केट बड़ी रेंज बना के रखा हुआ है तो कहीं ना कहीं पहले मार्केट उस रेंज को नैरो करता है।
पहले नैरो करेगा, सिकुड़ेगी रेंज, उसके बाद मार्केट कंसोलिडेट करने के बाद फिर ब्रेकआउट कर सकता है। तो यहाँ पे आपको देखने को मिल सकता है कि मार्केट जैसे ऊपर ऊपर क्लोजिंग दिया है, कहीं ना कहीं थोड़ा सा गैप अप या फ्लैट खुल के थोड़ा और ऊपर मार्केट जाने की कोशिश करेगा। और जैसे मैं कह रहा हूं कि जो स्विंग्स लगे हुए हैं उन सब स्विंग्स को लेने के बाद ऊपर के ये जो स्विंग्स हैं, हर कैंडल के ऊपर एक जो विक बनी हुई है, उन विक्स को अचीव करने के बाद मार्केट फिर से रिजेक्शन लेके नीचे आने की कोशिश कर सकता है। इंपॉर्टेंट लेवल नीचे की तरफ अभी आपको जो दिखता है वो 24,800 का Nifty में दिखता है। 24,800 जब तक मार्केट क्रॉस नहीं करता है तब तक हम नीचे की तरफ ट्रेड नहीं ले सकते हैं। अगर मार्केट कहीं भी गैप डाउन, बहुत बड़ा गैप डाउन खुलता है, 24,800 के लगभग कहीं खुल जाता है, तो मार्केट अभी जैसे मैं कह रहा हूं कि कहीं ना कहीं यहां पे कंसोलिडेट करेगा, थोड़ा ऊपर चढ़ेगा। इस रेंज में डेली टाइम फ्रेम की मैं बात कर रहा हूं, इस रेंज में मार्केट थोड़ा टाइम स्पेंड करने की कोशिश करेगा, उसके बाद ही अगर मार्केट को और नीचे गिरना है तो रिजेक्शन लेके नीचे गिरने की कोशिश करेगा। याद रखिए, हमेशा ध्यान रखिए कि मार्केट जब भी किसी ट्रेंड में निकलने की कोशिश करता है तो पहला एक मूव आता है, ये मूव जब एग्जॉस्ट होता है, थक जाता है, तो मार्केट थोड़ा नीचे आता है। और जब यहां नीचे आने के बाद जो मूव देता है मार्केट, अगर लंबे दूरी के लिए, लंबे टाइम के लिए बड़ा ट्रेंड पकड़ने की कोशिश कर रहा है, तो यहां से जब मार्केट नीचे आता है और फिर जब ऊपर निकलता है, जब ये दूसरा मूव आता है तो ये मूव सबसे बड़ा आता है। तो अभी नीचे के डायरेक्शन में हम देखते हैं कि यहां से मार्केट नीचे आया तो है, अब यहां से रिजेक्शन लेके ऊपर जाने की कोशिश कर रहा है। अगर मार्केट यहां पे कहीं ऊपर जाता है और 25,200, 25,300 इन सब लेवल्स को अचीव करता है और फिर नीचे निकलने की कोशिश करता है ओवरऑल लॉन्ग टर्म के लिए, तो मार्केट जब यहां से गिरेगा, धीरे धीरे गिरेगा, इतना फास्ट नहीं गिरेगा, क्योंकि फिर मार्केट को समझ में आ जाएगा कि ओवरऑल सेंटिमेंट अब निगेटिव हो चुका है, मार्केट नीचे ही आने की कोशिश कर रहा है। तो यहाँ पे अगर मार्केट थोड़ा और ऊपर जाता है, 24,000, 25,300, 400 इन सब लेवल पे आता है, 25,000 हाँ 200 इन सब लेवल पे कहीं पे आता है मार्केट, और यहां से रिजेक्शन लेके जो लो बना है हमारा ये 24,800, 24,750 इन सब लेवल को तोड़ने की कोशिश करता है, तो यहां से जो मूव आएगा वो काफी बड़ा आएगा। तो वहां पे बहुत सारे लोगों की एंट्री होगी, वहां सेलर्स काफी ज्यादा जुड़ते हैं। तो अभी वेट क्या करना है, अगर ओवरऑल लॉन्ग टर्म के बारे में सोचना है, एक डेढ़ हफ्ता, दो हफ्ता, महीने भर की एक्सपायरी की सोचना है, तो अभी मार्केट को थोड़ा और ऊपर जाने दीजिए। यहाँ मार्केट कंसोलिडेट करेगा, छोटी छोटी, थोड़ी अब छोटी कैंडल्स बनाएगा, जैसे ये सारी कैंडल्स हैं ऊपर नीचे कहीं भी बनेगी, लेकिन छोटी कैंडल्स बनेंगी, बड़ी कैंडल्स अब बन चुकी, अब छोटी कैंडल्स बनना शुरू होगा। मार्केट थोड़ा सा वॉलेटिलिटी अपनी कम करेगा। अभी वॉलेटिलिटी बहुत ज्यादा हाई हो गई है, मार्केट ऊपर चला जाता है वन परसेंट, मार्केट नीचे आ जाता है वन पॉइंट फाइव परसेंट। अब ये रेंज छोटी होनी है, तो रेंज कैसे छोटी होगी, अगर मार्केट फ्लैट खुलेगा तो यहीं पे अब कंसोलिडेट करने की कोशिश करेगा। हालांकि इंट्राडे लेवल पे हमें अच्छे ट्रेड्स मिल सकते हैं क्योंकि हमारा डायरेक्शन क्लियर है। अभी हो सकता है मार्केट थोड़ा सा और ऊपर जाने की कोशिश करे, कैसे ट्रेड लेना है इस बात को समझ लीजिए। आप आधा एनालिसिस देखते हैं, आपको लगता है कि आपको पूरा ज्ञान आ गया।
ये मैं बचपन में करता था, मेरे कई दोस्त करते थे, मैं नहीं करता था, मेरे कई दोस्त करते थे। वो कॉपी लेके खोलते थे एग्जाम के पहले, और एग्जाम के पहले जब कॉपी लेके खोलते थे ना रिवाइज करने के लिए या पढ़ने के लिए, तो एक पन्ना पलटे, अरे भाई मेरे को तो ये आता है। अगले दिन अगला पन्ना पलटे, अरे ये भी आता है, ये तो मुझे आता है, ये, ये भी मुझे आता है, ये भी मुझे आता है। वो लोग 15-20 मिनट के अंदर पूरी कॉपी के पन्ने पलट डालते थे और कहते थे मुझे तो ये आता है। मुझे बड़े खास तौर पे ये बात याद है, उन्हें लगता था उन्हें सब आता है, कॉन्फिडेंस होता था। हालांकि जब एग्जाम देने जाते थे तो नंबर नहीं आते थे उन लोगों के। वो लोग कहते थे करके तो आया हूँ, नंबर पता नहीं क्यों नहीं आते। इसलिए नहीं आते क्योंकि आपको लगता है आपको सब आता है। और एक टॉपर होता है, वो पूरा रट रट के आया है, हर चीज रट रट के आया है एग्जाम में। उससे पूछा जाता है भाई कितना पढ़े, सब तैयार है, ये चैप्टर पढ़े हो? अरे यार मेरे को लग रहा है मैंने कुछ नहीं पढ़ा। वो व्यक्ति कहता है उसने कुछ नहीं पढ़ा। कहने का तात्पर्य यहाँ ये है कि हमेशा ध्यान रखिए कि हम्बल रहिए। अगर आपको लगेगा कि आपको सब कुछ आता है, देखने सीखने की आवश्यकता नहीं है, आपको सब कुछ आता है, तो वहां पे गड़बड़ियां आ जाती हैं। सीखते रहिए। मैं खुद आज भी सीख रहा हूँ। बहुत लोग कहते हैं आपने क्या उखाड़ा है, आपने क्या सीखा। मैं आज अभी आपके सामने कह रहा हूं कि बहुत सारी गलतियां मैं आज भी करता हूं और मैं हर दिन सीखने का प्रयास कर रहा हूं, क्योंकि जिस दिन मैं ये मान लूंगा ना कि मेरे को सब आता है, उस दिन मैं सबसे बड़ा मूर्ख कहलाऊंगा। तो ये मान लीजिए आपको भी सब कुछ नहीं आता, मुझे भी सब कुछ नहीं आता। मैं अपना ज्ञान थोड़ा सा बांटने की कोशिश कर रहा हूं, उससे आप सीख सकते हैं। और सीखने के साथ साथ सीखेंगे, लेकिन तभी जब आप सही तरीके से पूरा वीडियो, पूरी एनालिसिस, पूरी अंडरस्टैंडिंग समझेंगे कि मैं क्यों बता रहा हूं, क्या बता रहा हूं। उसमें आपको कमी निकालनी है, आप निकाल सकते हैं। लेकिन जब आप देखेंगे नहीं तो आपको लगेगा मुझे सब आता है। तो इसीलिए एनालिसिस देखिए, लेवल्स देखिए, समझने की कोशिश कीजिए कि क्यों और क्या कहा जा रहा है। अब यहाँ बात यही हो रही है कि मार्केट हो सकता है थोड़ा और ऊपर जाए, ऊपर जाते हुए मार्केट रेंज को नैरो कर सकता है। क्यों? क्योंकि इतने बड़ी वॉलेटिलिटी वाले रेंज में मार्केट ऊपर नीचे ऊपर नीचे सब कर रहा है। ऊपर नीचे ऊपर नीचे करने का मतलब यह है कि बायर्स भी उत्साहित हैं, सेलर्स भी उत्साहित हैं। अब एक इवेंट आने वाला था, वो इवेंट भी आ गया है, रिजल्ट आ गए हैं, तो हो सकता है अब यहाँ पे जो वॉलेटिलिटी है, ये उत्साह था बायर्स और सेलर्स का, वो थोड़ा कम पड़े और मार्केट अब एक छोटी रेंज में ऊपर नीचे ऊपर नीचे करे, या छोटा छोटा एक ऐसे, जैसे आज देखिए बहुत बड़े बड़े मूव दिखा के मार्केट ऊपर नहीं गए, थोड़ा थोड़ा धीरे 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 करके ऊपर जाने की कोशिश किया। तो वैसे ही आने वाले एक दो दिनों में हो सकता है अगर मार्केट फ्लैट खुलता है, फ्लैट खुलने की बात मैं कर रहा हूं, अगर मार्केट फ्लैट खुल जाता है तो धीरे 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 करके थोड़ा और ऊपर जाने की कोशिश करें। जैसे मैं कह रहा हूं ये स्विंग्स जो बने, देखिए ये मार्केट में ये स्विंग हो गया, ये स्विंग हो गया, ये स्विंग हो गया, तो ये सारे स्विंग को मार्केट अचीव करने की कोशिश करे, सो that अगर सेलर्स को इन सारे लेवल्स पे अच्छे इंपॉर्टेंट भारी मात्रा में सेलिंग सेलिंग करनी है तो यहाँ पे सेलर्स इंक्लूड हो सकते हैं, साथ में आ सकते हैं, लेकिन कहां से आएंगे वो हमें नहीं पता। अभी मार्केट हो सकता है एक दो दिन और ऊपर जाए। कैसे ट्रेड लेना है बात को समझिए। अब देखिए पच्चीस हजार के लगभग मार्केट ट्रेड कर रहा है, Nifty ट्रेड कर रहा है। अगर कहीं भी फ्लैट खुलता है, फ्लैट खुलता है तो हमारा इंपॉर्टेंट लेवल ऊपर की तरफ हो जाता है 25,100 का लेवल इंपॉर्टेंट है, नजदीक का लेवल है, इंपॉर्टेंट लेवल है।
25,100 तक जब जब तक मार्केट क्रॉस नहीं करता तब तक ऊपर की तरफ ट्रेड लेना उचित नहीं रहेगा, क्योंकि मार्केट नीचे से ऊपर आज जा चुका है। अगर मार्केट को थोड़ा और ऊपर जाना भी होगा तो यहाँ पे थोड़ी देर टाइम स्पेंड करके निकलने की कोशिश करेगा। अगर यहाँ पे मार्केट टाइम स्पेंड कर देता है, फ्लैट खुलता है और 25,000 से 25,100 के बीच मार्केट टाइम स्पेंड करने लगता है, उसके बाद जब निकलेगा तो अच्छा निकलने की कोशिश हो सकती है, क्योंकि जैसे मैं कह रहा हूं कई दिन से मार्केट में सिर्फ सेलिंग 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 हो रही है। ये लोग प्रॉफिट बुकिंग करेंगे तो भी मार्केट ऊपर जाएगा। आज इवेंट बेस्ड डे था तो शायद प्रॉफिट बुकिंग सब कुछ ना हुई हो, एंड तक लोग बैठे रहे हो, तो प्रॉफिट बुकिंग अगर इन लोगों ने की तो मार्केट थोड़ा और ऊपर जाएगा। और क्योंकि जैसे मैंने बताया कि मार्केट में अब सेलर्स को एक अच्छा लेवल चाहिए जहां से वो सेल कर सकें। ये 25,100 कुछ खास लेवल नहीं दिखता है जितना बड़ा मूव मार्केट ने नीचे की तरफ दिया है। तो नीचे की तरफ इतना बड़ा मूव दिया है तो थोड़ा रिट्रेसमेंट जो मार्केट करेगा वो भी थोड़ा बड़ा करने की कोशिश कर सकता है। कई दिन से लगातार नीचे आ रहा है तो चांसेस ये भी हैं थोड़ा सा मार्केट और ऊपर जाने की कोशिश करेगा। सेलर्स तुरंत पुश नहीं करेंगे कि फिर नीचे ले जाओ, नहीं, थोड़ा मार्केट कंसोलिडेट करने की कोशिश कर सकता है। तो 25,100 के ऊपर अगर मार्केट निकलता है फ्लैट खुलने के बाद और थोड़ा सा टाइम स्पेंड करने के बाद, तब हम ऊपर की तरफ ट्रेड ले सकते हैं। अगर मार्केट यहीं देखिए इसी रेंज में कहीं खुल जाता है 24,900 से लेकर 25,000 के बीच कहीं खुल जाता है तो यहाँ मार्केट कंसोलिडेट करने की कोशिश कर सकता है। ये नो ट्रेडिंग जोन बना लीजिए। अगर नो ट्रेडिंग जोन भी नहीं बना रहे हैं तो स्टॉकेस्टिक आरएसआई लगा के ऊपर नीचे ऊपर नीचे करते हुए आप यहाँ पे एक ठीक ठाक ट्रेड लेने की कोशिश कर सकते हैं। छोटा स्टॉप लॉस लगा के छोटा ही टारगेट रखना है, क्योंकि यहाँ पे मार्केट धीरे धीरे ऊपर नीचे ऊपर नीचे कर सकता है। मैं ये क्यों कह रहा हूं कि कंसोलिडेट कर सकता है, क्योंकि कई दिन से लगातार मार्केट, जैसे मैं कह रहा हूं, कभी कभी ऐसा जल्दी मार्केट करता नहीं है, लेकिन कभी-कभी ये चांस मिलता है कि कोई अगर व्यक्ति सुबह खरीद के रख लिया कॉल तो उसको प्रॉफिट होगा। एक ही डायरेक्शन में मार्केट क्लोजिंग दे देता है, उसे प्रॉफिट होगा। ये कई दिन से मार्केट देखिए, मैं वही कह रहा हूं, कई दिन से मार्केट ऐसा कर रहा है। यहां किसी ने खरीदा भरपूर प्रॉफिट, यहां किसी ने खरीदा, हालांकि इसमें रिवर्सल हुआ था, लेकिन यहां पे अगर खरीद लिया फिर प्रॉफिट, यहां खरीदा फिर प्रॉफिट, यहां खरीदा फिर प्रॉफिट। तो बात यहां यह है कि डायरेक्शनल मूव पूरे दिन के लिए मार्केट जल्दी देता नहीं है, लेकिन इस समय कई दिन से दे रहा है। और इस सिचुएशन में हम यही समझते हैं कि जो साइकिल है वो ट्रेंडिंग साइकिल चल रही है मार्केट की। अब मार्केट क्योंकि नैरो करने की कोशिश करेगा रेंज को, तो यहां पे मार्केट ऊपर नीचे ऊपर नीचे ऊपर नीचे करने की कोशिश कर सकता है, बार बार ऊपर जाएगा नीचे आएगा नीचे जाएगा ऊपर जाएगा। तो इस सिचुएशन में हमें स्टॉकेस्टिक आरएसआई बहुत मदद कर सकता है, इसमें आपको अच्छे पैसे मिल सकते हैं। अगर मान लीजिए कि मार्केट कहीं नीचे खुल जाता है, ज्यादा नीचे खुलता है, मतलब 25,900 के भी नीचे खुलता है, तो जैसे मैं कहता हूं कि मार्केट एटलीस्ट पिछले दिन की क्लोजिंग कवर करने की कोशिश करता है, आने की कोशिश करता है। अगर पिछले दिन मार्केट एक डायरेक्शन में मूव किया, आज मार्केट क्या किया है, ऊपर के ही डायरेक्शन में मूव किया, तो अगर मार्केट कहीं भी नीचे खुलता है तो ये इन लोगों ने जहां जिन लोगों ने बाई करके रखा है उनको प्रॉफिट नहीं दिखेगा। वो ट्राई करेंगे कि जितना प्रॉफिट आज के एंड तक दिख रहा था उतना तो एटलीस्ट लें, तो मार्केट में यहां से वो बाइंग करनी शुरू करेंगे और आपके आज की क्लोजिंग के लगभग 25,025, 25,030 इन सब लेवल पे मार्केट आ सकता है। और मेरी एक्सपेक्टेशन ये है कि मार्केट 25,100 तक भी आ सकता है। अगर नीचे खुलता है तो मार्केट में दूसरा टारगेट आपका 25,100 का ही लगाना होगा। अगर मार्केट कहीं गैप अप, बड़ा गैप अप खुल जाता है, मतलब मान लीजिए आज क्लोजिंग हुई है 25,035, 40 के लगभग, अगर मार्केट 25,150 इन सब लेवल्स पे खुलता है तो पहले देखिए प्रॉफिट बुकिंग आएगी, क्योंकि आज छोटी छोटी बाइंग हुई है, बहुत भारी बाइंग नहीं आई है। और जैसे मैं कह रहा हूं कि मार्केट अब एक डायरेक्शन में जाने के पहले दस बार सोचेगा, तो मार्केट में क्या हो सकता है, अगर कहीं 25,100, 25,100, सॉरी 25,150 के ऊपर 25,200 इन सब लेवल पे मार्केट ओपन होता है तो यहाँ पे प्रॉफिट बुकिंग आएगी इन लोगों की, ये जो बायर्स हैं इनकी प्रॉफिट बुकिंग आएगी। तो पहली 15 मिनट की कैंडल का लो जैसे ही ब्रेक हो नीचे की तरफ आप आसानी से ट्रेड ले सकते हैं और आज की क्लोजिंग तक मार्केट आने की कोशिश करेगा। और आज की क्लोजिंग पे आने के बाद फिर से मार्केट रिट्रेसमेंट करके एक रिवर्सल दिखा के ऊपर ही जाने की कोशिश करेगा। जैसे मैं कह रहा हूं कि मार्केट अब साइडवेज हमें देखने को मिल सकता है, रेंज पतली करने की कोशिश कर सकता है। तो बहुत बड़े बड़े आपको टारगेट्स नहीं मिलेंगे, जितने दो तीन दिन में आपको टारगेट्स मिल रहे थे ना कि आपने पंद्रह मिनट की कैंडल का लो ब्रेक किया, होल्ड कर गया पूरे दिन, आपने स्टॉकेस्टिक लगा लिया, sorry not stochastic, super trend लगा लिया और ट्रेल करते आना, पूरे दिन आपको प्रॉफिट मिला। ये वाला काम अब खत्म होता हुआ आपको दिखेगा, क्योंकि मार्केट थोड़ा सा नीचे जाएगा, सुपर ट्रेंड आएगा, नीचे जाने वाला है, फिर मार्केट वहीं से ऊपर चला जाएगा। जैसे सुपर ट्रेंड ने सिग्नल दिया मार्केट ठीक उल्टा कर जाएगा, जैसे ही मार्केट ऊपर का सिग्नल देगा सुपर ट्रेंड, वहीं से मार्केट नीचे चला जाएगा। तो कल परसों आप देख सकते हैं, सुपर ट्रेंड लगा के देख लीजिएगा कि मार्केट कितनी गलत सिग्नल देगा, सुपर ट्रेंड कितनी बार गलत सिग्नल देगा, जितनी बार गलत सिग्नल देगा आप गलत सिग्नल पे अगर सही ट्रेड ले लेंगे तो भी प्रॉफिट कमा सकते हैं। बात वही हो जाती है, स्टॉकेस्टिक आरएसआई लगाइए और ट्रेड लेते रहिए, छोटे छोटे स्कैल्पिंग टाइप के ट्रेड। उसके साथ साथ अगर मार्केट बहुत नीचे खुल जाता है, मैंने जैसे कहा कि मार्केट फिर पहले ऊपर चढ़ने की कोशिश करेगा तो पहली पंद्रह मिनट की कैंडल का हाई ब्रेक हो ऊपर की तरफ ट्रेड। मार्केट बहुत ऊपर खुल जाता है, जैसे मैंने बताया कि 25,200 के लगभग खुलता है, तो पहली पंद्रह मिनट की कैंडल का लो ब्रेक हो नीचे की तरफ ट्रेड। हालांकि अगर ऊपर ही ट्रेड लेना है, दो पहले पंद्रह मिनट की कैंडल बनने दीजिए, उसके हाई को जब मार्केट ब्रेक करेगा तो ही ऊपर की तरफ ट्रेड लिया जाएगा, वरना नहीं लिया जाएगा। और मार्केट बहुत नीचे खुलता है, जैसे 25,800, 25,850 इन सब लेवल पर खुलता है और मार्केट नीचे ही जा रहा है, मतलब पहली पंद्रह मिनट की एक रेड कलर की कैंडल बनी तो हमें वेट करना है, दो पंद्रह मिनट की रेड कलर की कैंडल बने तो ही हमें नीचे की तरफ हाफ क्वांटिटी में ट्रेड लीजिए, क्योंकि अगर मार्केट को अब नीचे जाना भी होगा ना तो एक फ्लो में नहीं गिरने वाला है मार्केट, यहां से नीचे आएगा, यहां फिर रिजेक्शन ले लेगा। तो यहाँ पे रिवर्सल का ट्रेड ज्यादा अच्छा प्लान किया जा सकता है। अगर मार्केट बहुत नीचे खुलता है तो 25,700 के लगभग से एक कैंडल रिजेक्ट हो सकती है। अगर रिजेक्शन की कैंडल यहां बनती है तो हम ऊपर की तरफ ट्रेड ले सकते हैं। ये हो गई आपकी Nifty की सिचुएशन। कोई भी डाउट हो तो पूछ लीजिएगा, क्योंकि मैं क्लियरली समझाने की तो कोशिश करता हूं, लेकिन कुछ लोग कहते हैं बहुत स्लो बोल रहे हैं, कुछ लोग कहते हैं बहुत फास्ट बोल रहे हैं। देखिए आप अपने अनुसार सेट कर सकते हैं टाइमिंग्स, स्पीड इस वीडियो की, आप सेटिंग्स में जाके स्पीड अपने अनुसार जरूर लगा लिया कीजिए। किसी को फास्ट सुनना है तो टू एक्स लगा लीजिए, किसी को स्लो सुनना है तो जीरो पॉइंट सेवन फाइव लगाने की कोशिश कीजिए। हालांकि मैं स्लो स्लो बोलने की कोशिश तो कर रहा हूँ, लेकिन जल्दी मैं ट्राई करता हूं कि आप बोर ना हो जाएं, क्योंकि ओवरऑल मैं 16 मिनट का वीडियो बनाता हूं, 3 मिनट देखते हैं, उसमें डेटा दिखाता है 3 मिनट एवरेज व्यू टाइम। मैं सोचता हूं भाई 3 मिनट में कितनी जल्दी बता दूं कि आप लोग सब कुछ देख पाएं। सब कुछ देखने की कोशिश किया कीजिए। उसके साथ साथ देखिए Bank Nifty, मैंने कल भी ये बात बोली थी कि Bank Nifty में बहुत तेजी से यहाँ बाइंग आई, बहुत तेजी से सेलिंग हुई है, 2-3 बार टकरा चुका है। अब मार्केट ऊपर जाने की कोशिश करेगा और ऊपर कहाँ तक जाने की कोशिश कर सकता है, मैंने ये भी बात बताई थी कि ये कैंडल सबको दिख रही है, इसके ऊपर सबका स्टॉप लॉस लगा है, तो एटलीस्ट हो सकता है Bank Nifty ये स्टॉप लॉस खाने सबका आए, क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट स्टॉप लॉस लगा है। बहुत लोगों ने यहाँ स्टॉप लॉस लगा रखा है, बहुत अच्छी कैंडल बनी थी, बड़ी सी विक और छोटी सी बॉडी, सबको लग रहा है कि मार्केट नीचे जाने की कोशिश करेगा, तो यहाँ पे कहीं ना कहीं बहुत लोगों के स्टॉप लॉस लगे हुए हैं। आपका 51,525, 550 इन सब लेवल पे मार्केट आने की कोशिश कर सकता है। तो जैसे Nifty में हमने डिस्कस किया, अगर मार्केट कहीं भी फ्लैट खुलता है तो आने दीजिए, इस लेवल को तोड़ने दीजिए, 51,200 को तोड़ने दीजिए। जब तोड़ेगा 15 मिनट की इसके ऊपर कैंडल क्लोज करता है तो हम छोटा टारगेट लेते हुए ऊपर की तरफ एक हाफ क्वांटिटी का ट्रेड ले सकते हैं। क्यों छोटा टारगेट? क्योंकि जैसे मैंने कहा कि मार्केट अब ऊपर नीचे करने की कोशिश करेगा, ऊपर जाएगा फिर नीचे आएगा। तो 51,000 अगर आप 200 के ऊपर क्लोजिंग देख रहे हैं, 51,250 के लगभग आता है मार्केट, वहां पे आपने ऊपर की तरफ बाई किया, 51,400 आपका नेक्स्ट टारगेट बन जाता है, 51,450 500 तक जाते जाते मार्केट थोड़ा सा एग्जॉस्ट करेगा, स्लो एंड स्टेडी जाएगा, लेकिन हो सकता है मार्केट यहाँ पे आए 51,500 के ऊपर आए और यहाँ पे रिजेक्शन लेने की कोशिश करे, क्योंकि यहाँ बहुत लोगों के स्टॉप लॉस लगे हैं, यहाँ रिजेक्शन लेके के नीचे आने की कोशिश करते हैं। तो यहाँ से मार्केट ऊपर जाएगा, फिर नीचे आएगा, फिर ऊपर नीचे ऊपर नीचे इस सिचुएशन में करने की कोशिश हो सकती है। साथ साथ अगर मार्केट बहुत ऊपर खुल जाता है, जैसे 51,400, 51,450, 51,500 इन सब लेवल पे खुलता है, तो हम ये मान सकते हैं कि मार्केट नीचे आने की कोशिश करेगा। ये लोग प्रॉफिट बुकिंग करेंगे, जो आज बाई किए हैं उन लोगों को प्रॉफिट दिखेगा, वो प्रॉफिट बुकिंग करेंगे, मार्केट नीचे आ जाएगा। अगर मार्केट बहुत नीचे खुलता है, मतलब मान के चलिए 50,800 या इन सब लेवल के नीचे खुल जाता है, तो मार्केट यहां से बाई करने की कोशिश करेगा। क्यों? क्योंकि मार्केट पिछले दिन ऊपर चढ़ा है एंड they would want कि आज जितना प्रॉफिट दिख रहा था उतना प्रॉफिट तो उन्हें दिखे ही दिखे। और अगर मार्केट फ्लैट खुल के नीचे आता है तो पहले देखिए fifty one, fifty thousand seven hundred fifty, fifty thousand eight hundred के लेवल को क्रॉस होने दीजिए, उसी के बाद नीचे की तरफ ट्रेड ले सकते हैं, क्योंकि अभी मार्केट क्या करेगा, थोड़ा नीचे जाएगा फिर ऊपर आने की कोशिश कर जाएगा, ऊपर जाएगा फिर नीचे आने की कोशिश कर जाएगा। तो इस सिचुएशन में जैसे मैं कह रहा हूं कि स्टोकेस्टिक आरएसआई लगा के बैठा जा सकता है या सुपर ट्रेंड का जो सिग्नल बन रहा है उसके ठीक ऑपोजिट ट्रेड लिया जा सकता है अगर आप पैसे कमाने चाह रहे हैं तो। सो गाइस आई होप सीखने को मिला, सीखने को मिला तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, कोई डाउट हो तो पूछ लीजिएगा। Thank you guys.